दोस्तों सबसे पहले तो आप ये देख लीजिए कि जब भी आप इन दोनों बटन को एक साथ प्रेस कर देते हैं या फिर गलती से प्रेस हो जाता है तो आपके मोबाइल में क्या इफेक्ट पड़ता है। जैसे इस इन दोनों बटन को हम एक साथ प्रेस करते हैं और देखते हैं कि यहाँ पर टॉक बैक ऑन हो गया है।
Talkback on.
जैसे मान लीजिए आपकी मोबाइल अब काम करना बंद कर देगी, यानी कि ये टॉक बैक है, आप जहाँ भी टच कर, टच करेंगे यहाँ का इनबिल्ट सिस्टम वो आपको गाइड करेगा कि आपने ये चीज़ टच किया है।
System launcher. Search.
अगर आपके साथ भी सेम प्रॉब्लम है तो इस वीडियो में बने रहिए। अगर आपका ये टॉक बैक ऑन न होकर आपका यहाँ पर एक सिंबल आ रहा है मैन का, तो वो भी प्रॉब्लम इस वीडियो में सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि आपकी कंडीशन में वो हो सकता है और मेरी कंडीशन में ये हुआ है। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे इस वीडियो में बने रहिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो आपको घबराना नहीं है, आपको क्या कर लेना है, जैसे जैसे मैं बता रहा हूँ वो प्रोसेस फॉलो करना है, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। जैसे मान लीजिए कि हमें अब सेटिंग में जाना है, तो सेटिंग में जाने के लिए हम यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे ऐसे, तो स्लाइड नहीं हो पा रहा है क्योंकि ये मोबाइल हमारी touch टॉक बैक यहाँ पर ऑन है।
Chrome. Double tap to activate, double tap and hold to long press.
तो हमें क्या करना है, आप दो फिंगर का यूज़ करेंगे। जब भी स्लाइड करना है तो दो फिंगर का यूज़ करेंगे। आप देख सकते हैं कि दो फिंगर का यूज़ किया तो ये स्लाइड हो गया। अब हमको सेटिंग में जाना है, सेटिंग को टच करेंगे एक बार, यहाँ पर एक स्क्वायर बन जाएगा, यानी कि ग्रीन सर्कल या फिर ग्रीन बाउंड्री बन जाएगी।
Settings. Double tap to activate, double tap and hold to long press.
उस पर आप डबल टैप करेंगे जब एक बार सर्कल वो बन जाएगा तो, राइट।
Settings. Settings.
आप देख रहे हैं कि हमने डबल टैप किया, उसके बाद हम सेटिंग में एंटर कर गए। अब हमको जाना है एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग यहाँ पर दिख रहा है। अगर आपको नहीं दिखना है, स्क्रॉल करना है, तो आप क्या कीजिए कि यहाँ पर डबल फिंगर यूज़ कीजिए और आप देख सकते हैं कि आराम से आप स्क्रॉल स्क्रॉल कर सकते हैं, राइट। तो हम यहाँ पर एडिशनल सेटिंग पर टच करेंगे, एक बार टच कीजिए, उसके बाद ये बोलेगा, इनबिल्ट सिस्टम है, ये बोलेगा कि आपने ये टच किया है, राइट।
Additional settings in list 31 items. Double tap to activate.
उसके बाद आपको यहाँ पर डबल टैप करना है इसमें एंटर करने के लिए, राइट।
Additional settings.
आराम से कीजिए, आपकी मोबाइल आराम से सही हो जाएगी, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, राइट।
Back button. Double tap to activate.
यहाँ पर हम एडिशनल सेटिंग में एंटर करके उसके बाद accessibility, accessibility पर आपको टच करना है। यहाँ पर टच कर दिया, बाउंड्री आ गई।
Accessibility in list 13 items.
उसके बाद डबल टैप करेंगे हम इस पर, डबल टैप करेंगे, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टॉक बैक ऑन है।
Accessibility. Back button.
यहाँ पर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टॉक बैक हमारा ऑन है।
Double tap to activate.
इसको हम ऑफ करेंगे, इस पर टच कीजिए एक बार, उसके बाद डबल टैप कीजिए और आप यहाँ पर accessibility यहाँ पर टच कीजिए एक बार, उसके बाद डबल टैप कीजिए, उसके बाद अगेन यहाँ पर ओके पर टच कीजिए, उसके बाद डबल टैप कीजिए।
Talkback. Talkback. Back button. Accessible. Alert stop talkback. Tap. OK button.
आप देख सकते हैं कि हमारा टॉक बैक ऑफ हो गया। अब आपको बता दूं कि अगर आपके पास यहाँ पर मैन का सिंबल आ रहा है तो वो कैसे आ रहा है वो भी आपको बताता हूँ। यहाँ पर आपको ऊपर ही मिलेगा वॉल्यूम क्यू शॉर्ट, शॉर्टकट। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं शॉर्टकट सर्विस में हमारा टॉक बैक लगा हुआ है। अगर accessibility लगा होता तो क्या होता है, accessibility जैसे हम लगा देते हैं यहाँ पर, अब हमारा टॉक बैक ऑन नहीं होगा। यहाँ पर डबल, दोनों बटन को हम एक, एक साथ प्रेस करते हैं तो आप देख सकते हैं कि डबल, दोनों बटन को एक साथ प्रेस करने पर हमारा यही वाला सिंबल आ रहा है जो आपके में आ रहा होगा, राइट। तो इसको ऑफ करने के लिए अगेन हमको डबल या दोनों बटन को एक साथ प्रेस कर लेंगे, ये यहाँ से चला जाएगा। उसके बाद अगर इस तरह से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो कैसे आगे कैसे सॉल्व करना है वो हम मैं आपको बताता हूँ। Select to speak, select to speak पर जब आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ इसको अगर हमने ऑन कर दिया तो भी ये यहाँ पर ये मेनू accessibility मेनू का ऑप्शन आता है। चलिए इसको ऑफ कर लीजिए। यहाँ पर आपको ऑफ करना है, यहाँ से ये सिंबल हटाना है, तो यहाँ पर सेलेक्ट टू स्पीक में जाकर यहाँ पर accessibility मेनू को एक बार चेक कर लीजिए कि ये ऑफ है कि नहीं है। अगर ऑन है तो इसको ऑफ कर लीजिए, इस तरह से करना है। उसके बाद आपको अगेन मैग्नीफिकेशन पर क्लिक कीजिए। मैग्नीफिकेशन पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर मैग्नीफाई विद बटन मिलेगा।
मैग्नीफाई विद बटन पर जब आप यहाँ पर ऑन कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अगेन ये ऑन हो गया है। इसका पर्पस क्या है, इसका यूज़ क्या है, मैं आपको बताता हूँ। जब भी आप इसको टच करेंगे उसके बाद आप इसको टच करके आप स्क्रीन को जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। उसके बाद ये अपने आप चला जाएगा। उसके बाद इसका कोई यूज़ नहीं है, बस इतना ही यूज़ है मैग्नीफाई विथ बटन। आप देख सकते हैं कि ये मैग्नीफाई करेगा, यानी कि आपकी जो भी स्क्रीन पर है उसको आप जूम करके देख सकते हैं क्या इसमें लिखा हुआ है, राइट। तो इसका यहाँ से इसको ऑफ कर लीजिए। अगर आपको accessibility का सिंबल ऑफ करना है तो यहाँ से मैग्नीफाई विथ बटन को भी आपको ऑफ करके रखना है, राइट। उसके बाद दोस्तों बैक आएंगे। बैक आने के बाद हमको accessibility मेनू हमने कितना ऑफ कर लिया, क्या क्या आपको ऑफ करना है, वॉल्यूम क्यू शॉर्टकट यहाँ पर इसको ऑफ कर लेते हैं हम, क्योंकि आप गलती से आपने इन दोनों बटन को दबा दिया तो या, यहाँ पर या तो talkback ऑन हो जाएगा या तो वो accessibility का मेनू आ जाएगा। एक ये हो गया, इसको हमने ऑफ कर लिया। दूसरा आपको ऑफ करना है सेलेक्ट टू स्पीक में जाकर यहाँ पर ये वाला accessibility का ऑप्शन। उसके बाद तीसरा मैग्निफिकेशन में जाकर ऑफ करना है और चौथा है accessibility मेनू। यहाँ पर अगर हमने इसको भी ऑन कर दिया तो आप देख सकते हैं कि ये वाला ऑप्शन आ गया, ये वाला ऑप्शन आ गया। आपके मोबाइल में भी इस तरह से आ रहा होगा, तो इसको हम हमको ऑफ कर लेना है। इन चारों ऑप्शंस को आपको ऑफ करके रखना है सो that आपकी मोबाइल में कभी भी यहाँ पर ये accessibility का सिंबल नहीं आएगा। अगर आपने ऑन इन चारों में से कोई भी एक ऑन है तो आपकी मोबाइल में ये सिंबल आता रहेगा। तो दोस्तों ये तो रहा एक Redmi मोबाइल में। अगर आपकी मोबाइल वीवो है, रियलमी है तो मेरी दूसरी वीडियोस देख सकते हैं। बहुत सारी वीडियोस मैंने बना रखी है कैसे आप accessibility मेनू को ऑफ करना है या फिर talkback को ऑफ करना है या फिर सेलेक्ट टू स्पीक को ऑफ करना है। आप सारी वीडियोस मेरी देख सकते हैं एक एक करके। अगर आपकी फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो आप एक बार सारी settings को ऑफ करने के बाद अपनी मोबाइल को स्विच ऑफ कीजिए और कुछ देर बाद इसको ऑन कीजिए, आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय बाय।